बाबा की कार्य विधि बहुत ही अद्भुत और अलौकिक थी। बाबा अनेक युक्तियां अपनाकर हर आत्मा का कल्याण करने का उपाय करते थे। हर एक मनुष्य में कोई न कोई अवगुण तो होते ही हैं, लेकिन जो भी आत्मा ज्ञान मार्ग में आगे बढ़ना चाहती, बाबा उसके अवगुणों को ना देख उसके गुणों का ही वर्णन करते और उसमें उमंग, उत्साह और खुशी भर देते। उसके गुण को जन सेवा में लगाकर उसका भाग्य बना देते। इस प्रकार उनकी बुद्धि ज्ञान, योग और सेवा में बिजी हो जाती और उनके पुराने संस्कार मिटने लगते। चाहे छोटा बच्चा हो या बुजुर्ग, निर्धन हो या अमीर, हर वर्ग और हर आयु के लोगों का भाग्य बनाने की विधि बाबा अपनाते। बाबा उच्च दैवी मर्यादा में रहने और आसुरी मर्यादाओं को छोड़ने की शिक्षा देते। बाबा सदा कहते, ज्ञान युक्त कायदे में ही फायदा है। कायदे को तोड़ने से कार्य बिगड़ जाता है। इसीलिए ईश्वरीय नियमों को कभी भी न तोड़ना न छोड़ना। कानून को कभी अपने हाथ में मत लेना। यदि किसी से आपका स्वभाव नहीं मिलता है या स्वभाव टकराता है अथवा किसी के बारे में आपको कोई शिकायत है, तो उसके विरुद्ध आप स्वयं कोई कार्यवाही करने ना लग जाओ। यह अधिकार आप बच्चों को नहीं है। कानून को अपने हाथ में लेने वाला भी अपराधी ही माना जाता है। बाबा कहते, आप सब तो स्वयं ही किसी न किसी विकार के वशीभूत अवगुणों से भरपूर अपराधी हैं, अतः आप किसी के जज नहीं बन सकते। यदि किसी का कोई अवगुण या दोष आपको दुख देता है तो आप उसे इधर-उधर ना बताकर, वातावरण को दूषित ना करके एक शिव बाबा को बताओ तो शिव बाबा उसे स्वयं समझाने देंगे। यज्ञवत्सों को यज्ञ का अन्य एक कायदा बताते हुए बाबा कहते, बच्चे, आप अपने निजी प्रयोग के लिए किसी से कोई चीज मत लेना, बल्कि यदि कोई कुछ आपको देना भी चाहता है तो उसे कहो कि शिव बाबा के सामने रखकर ईश्वरीय यज्ञ में दे दे। अन्यथा यदि आप किसी से कुछ लेंगे तो आपको देने वाले देहधारी की याद अवश्य आएगी, उनसे आपका संबंध जुट जाएगा, लगन लग जाएगी, बाप की याद भूल जाएगी और ईश्वरीय कमाई में घाटा पड़ जाएगा और देने वाले का भाग्य भी ऊंचा नहीं बनेगा। ईश्वरीय सेवा में दी गई वस्तु पवित्र हो जाती है और भविष्य के लिए कई गुना भाग्य जमा हो जाता है।
अन्य एक कायदा बाबा ने बताया कि जिस स्थान पर या जिस कार्य के लिए किसी को नियुक्त किया गया है, उस अनुसार उसे हर एक से सम्मान और सहयोग अवश्य मिलना चाहिए, चाहे वह आपसे छोटी आयु का ही क्यों ना हो, लेकिन उसे सम्मान देना ये एक दैवी मर्यादा है। उसकी कमियां देखकर उसका विरोध करना, उससे रूठ जाना अथवा स्वयं को उस कार्य से अलग कर देना, ये आसुरी मर्यादा है। किसी की कमियों का वर्णन करना महानता नहीं, बल्कि उन्हें भरने में महानता है। साथ साथ बाबा कहते, अब तो आपको शिव पिता स्वयं शिक्षक और सतगुरु के रूप में शिक्षा और सावधानी दे रहे हैं, अतः कदम कदम उनकी राय ले सकते हो। यदि कोई भूल या गलती हो जाए तो सच बताने से वो आधा माफ हो जाएगा, परंतु यदि आप उसे छुपाते रहेंगे तो वह भूल और ही बढ़ती जाएगी। देखो, धर्मराज के बच्चे बनकर कभी कोई अधर्म का कार्य नहीं करना, अन्यथा भविष्य में धर्मराज से सौ गुना दंड मिलेगा। आप यहाँ कमाई करने आए हैं तो कमाई के बदले सिर पर और ही बोझ चढ़ाना ये समझदारों का काम नहीं है। बाबा ईश्वरीय सेवार्थ तन मन धन समर्पण करने के बाद वृद्ध शरीर होते हुए भी निरंतर सेवा में लगे रहते। सेवा, सेवा और बस सेवा, इसके लिए ही बाबा का विचार चलता रहता। दिन भर में अठारह घंटे से भी अधिक बाबा कार्य करते, रात रात बहुत बार जागते और इसी संकल्प से अपने खान पान, रहन सहन और आराम की सुविधा का भी ख्याल नहीं करते। इतनी वृद्ध अवस्था होते हुए भी वे यज्ञ की विभिन्न स्थूल सेवाओं में जुटे रहते। बाबा बच्चों को कहते, बच्चे, यज्ञ सेवा बड़ी मधुर और प्यारी है। सारे कल्प में एक ही बार हमें यज्ञ सेवा का चांस मिलता है, तो क्या इस वृद्ध तन को देखकर मैं स्थूल सेवा ना करूं? यदि मैं शरीर से कोई सेवा नहीं करूंगा तो मुझे निरोगी और कंचन काया कैसे मिलेगी? सेवा करने की तो हमें बहुत लालसा रखनी चाहिए। इस यज्ञ की जितनी सेवा कोई करेगा उतना उसको शिव बाबा से बल मिलेगा और उसकी आयु भी लंबी होगी, क्योंकि शिव बाबा अपने सर्विसेबल बच्चों की संभाल अवश्य करते हैं। जैसे आपको शिव बाबा से प्यार है, वैसे ही उसके यज्ञ की सेवा से यहाँ के एक एक कण से भी प्यार होना चाहिए और उसकी संभाल करनी चाहिए। बाबा तो यहाँ तक कहा करते थे, जो सेवा के लिए ना करता है वो नास्तिक है। ईश्वरीय सेवा ही हमारा सौभाग्य बनाती है।
बाबा विघ्नों को ऊंचे पद की निशानी, ऊंची मंजिल के नजदीक पहुंचने का चिन्ह बताकर यही कहते कि बच्चे, ये सब विघ्न आपको अंतिम सलाम करने आए हैं, बस ईश्वर के प्यार में इन्हें पार करो तो आपके कदम कदम में पद्मों की कमाई जमा होती जाएगी। इस प्रकार समय प्रति समय बाबा ने यज्ञ वत्सों को सेवा केंद्र खोलने, चलाने की रीति और नीति, विधि विधान, दैवी मर्यादाएं समझा दी थी। ईश्वरीय सेवा में आने वाली परिस्थितियां, संस्कार परिवर्तन, ईश्वरीय ज्ञान के विषय और गुह्य रहस्य बाबा ने सभी को अवगत करा दिया। साथ ही बाबा सभी वत्सों को उनकी योग्यता अनुसार कार्य विभाग सौंपते जा रहे थे। अब ज्ञान अध्ययन, योगाभ्यास, सेवा साधना और दिव्य गुणों की लगन में मगन यज्ञवत्सों का एक सबल संगठन बन चुका था। हर एक की कलाएं भी निखर आई थी। लोगों का विरोध भी ठंडा हो गया था। उनकी पवित्रता, प्रभु निष्ठा, सेवा में तत्परता, संगठन की सुदृढ़ता, त्याग, तपस्या की लगन तीव्र गति से लोगों पर अपना प्रभाव डाल रही थी। अतः अब वो समय आया जब बाबा ने इस सृष्टि रूपी साकार कार्य क्षेत्र से अपने साकार कर्तव्य को समेटना शुरू कर दिया। बाबा के निकट बैठने से ही ऐसा आभास होता था कि व्यक्त देह में होने पर भी वे अव्यक्त स्थिति में हैं। उनके मुखमंडल पर कभी चांदनी जैसी छटा और कभी सूर्य जैसी प्रभा अनुभव होती थी, जो उनके साकार देह को ओझल कर आकार और अव्यक्त का अनुभव कराती थी। ओम शांति।